3 Working Days का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। 3 Working Days का मतलब होता है कि 3 कार्य दिवस, यानी कि 3 ऐसे दिन जब काम होगा, यानी जिस दिन ऑफिस या बाजार खुला रहता है तो उनको Working Days या बिजनेस डेज कहा जाता है, और जिस दिन छुट्टी होती है वो Working Days में काउंट नहीं किया जाता है। तो 3 कार्य दिवस या 3 Working Days का मतलब हुआ कि 3 ऐसे दिन जब ऑफिस खुलेगा, यानी कि मान लीजिए आपने कोई काम करवाया है या किसी कंपनी में कोई रिक्वेस्ट दी है तो उन्होंने कहा कि आपको 3 Working Days में ये हम करके दे देंगे, तो इसका मतलब ये है कि 3 ऐसे दिन में वो करके देंगे जब बीच में कोई छुट्टी नहीं आएगी। मान लीजिए आपने ऑर्डर किया फ्राइडे को और सैटरडे संडे की छुट्टी है, तो आपका पहला दिन तो फ्राइडे काउंट होगा, दूसरा दिन मंडे काउंट होगा और तीसरा दिन आपका ट्यूसडे काउंट होगा। तो वैसे तो आपको 5 दिन लग जाएंगे, लेकिन उसमें बिजनेस डेज या Working Days 3 ही हैं, तो छुट्टी वाले दिन Working Days में काउंट नहीं होते हैं। तो 3 Working Days का मतलब कि 3 ऐसे दिन जब काम होगा। तो जैसे कि अगर आप ये कहें कि आपका अनुरोध 3 कार्य दिवसों के भीतर संसाधित किया जाएगा, तो आप कह सकते हैं your request will be processed within 3 Working Days. या अगर आप ये कहना चाहें कि कृपया अपनी पूछताछ के उत्तर के लिए 3 कार्य दिवसों तक का समय दें, तो आप कह सकते हैं please allow up to 3 Working Days for a response to your inquiry.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।